नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंजनी और स्वागत है आप सबों का मेरे चैनल DILCHASP RASOI पे। आज मैं आप लोगों के साथ आलू और काले चने की सब्जी बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे मैंने किस तरीके से तैयार किया है। आलू और काले चने की सब्जी बनाने के लिए यहाँ पर मैं तेल डाल रही हूँ। आज हम आलू और काले चने की सब्जी कुकर में बनाएंगे। इससे एक तो ये झटपट बन करके तैयार भी हो जाती है और काफ़ी स्वादिष्ट भी बनती है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की रेसिपी। तो तेल को गर्म होने देते हैं, उसके बाद इसमें हम मसाले ऐड करेंगे जैसे जीरा और तेज़पत्ता। तेल यहाँ पे हमारा गर्म हो चुका है तो तेज़पत्ता डाल देंगे, आधा चम्मच साबुत जीरा ऐड कर लेंगे। जीरा हल्का सा फ्राई हो चुका है तो हम डालेंगे प्याज और हरी मिर्च। इसे हम हल्का सा फ्राई करेंगे, उसके बाद हम आलू ऐड करेंगे। प्याज यहाँ पे हमारा हल्का सा फ्राई हो चुका है तो अब हम इसमें डाल देते हैं साबुत लहसुन। लहसुन की कुछ कलियां इस तरीके से छील करके आपको डालनी है, इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अब हम आलू डाल देंगे और आलू के साथ प्याज को अच्छे से फ्राई करेंगे। इससे क्या होता है कि बचा हुआ जो प्याज है, अभी आप देख सकते हैं कि गोल्डन नहीं हुआ है, तो गोल्डन हो जाएगा प्याज हमारा और आलू भी अच्छे से थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा, तो उससे टेस्ट जो है वो बढ़ जाता है। तो हल्का सा आलू हम फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए आलू और प्याज दोनों यहाँ पे हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम डाल देते हैं इसमें भिगोए हुए काले चने। अब हम मसाले ऐड करेंगे। तो सारे मसाले एक एक करके आपको ऐड कर लेने हैं, लेकिन इससे पहले हम यहाँ पे डाल देते हैं घिसा हुआ अदरक। तो अदरक को आपको घिस करके भी डालना है और कूट करके भी डालना है, दोनों का जो टेस्ट है बिल्कुल अलग आता है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से। आधा अदरक को आप घिस लीजिएगा और आधे अदरक को आप कूट लीजिएगा या फिर पेस्ट बना लीजिएगा। अब हम डाल देते हैं हल्दी का पाउडर, होममेड गरम मसाला पाउडर 1 से 2 चम्मच। मैं अपनी सारी रेसिपी में होममेड गरम मसाला पाउडर ही यूज़ करती हूँ, इससे सब्जी का जो टेस्ट है काफ़ी बढ़ जाता है। लाल मिर्च का पाउडर टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब हम ऐड कर देते हैं अदरक और लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे अदरक और लहसुन को मैंने कूट लिया है अच्छे से, इसका जो टेस्ट है काफ़ी बढ़िया आ जाता है। कोई भी मसाले हम यहाँ पर पीस करके नहीं डाल रहे हैं, सभी साबुत मसाले डाल रहे हैं। एक अच्छी सी जो काले चने की सब्जी है वो तैयार हो जाती है। अगर इस तरीके से आप सेम प्रोसेस से बनाएंगे तो आप देखिएगा काफ़ी अच्छी बन करके तैयार होगी आपकी आलू और काले चने की सब्जी। अब हम टमाटर ऐड करेंगे, तब तक मसाले को फ्राई होने देते हैं।
तो आपको यहाँ पर 3 से 4 टमाटर डालने हैं। मेरे यहाँ पे जो मैंने टमाटर इस्तेमाल किया है बहुत ही छोटे साइज़ के थे, इसलिए मैंने 3 से 4 इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास बड़े साइज़ के टमाटर हो तो आप 2 डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें पानी डाल देंगे क्योंकि मसाले को भूनते हुए हमें 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैंने पानी ऐड कर दिया है। मिक्स करेंगे। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लेंगे। आधा चम्मच साबुत जो गरम मसाले होते हैं ना, उसका मैंने पाउडर बना करके रखा हुआ है, इसको मैं अलग से ऐड करती हूँ। इससे जो टेस्ट है काफ़ी अच्छा आ जाता है। तो इसको आपको आधा चम्मच ऐड करना है। और 1/4 चम्मच हम सब्जी मसाला ऐड कर लेंगे। सभी मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे और कुकर का ढक्कन लगा देंगे। यहाँ पे 4 सीटी हम आने देंगे। 4 सीटी के बाद गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पे 10 मिनट कुक करेंगे। तो यहाँ पे हमारी जो सब्जी है पूरी तरह से तैयार हो जाएगी। ढक्कन यहाँ पे मैंने लगा दिया है। अब हम वेट करेंगे सीटी आने का और जब सीटी निकल जाती है तब मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारी जो आलू और काले चने की सब्जी है वो कैसी बनी है। सब्जी हमारी तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसको चेक कर लेते हैं। और ये देखिए, तो ये देखिए आलू और काले चने की जो हमारी सब्जी है वो कितनी टेस्टी लग रही है और झटपट बन करके तैयार भी हो जाती है अगर आप कुकर में बनाते हैं तो। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और मेरे यूट्यूब चैनल DILCHASP RASOI को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ मेरे चैनल DILCHASP RASOI पे।